हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सैमसंग के फ़ोन में Access Point Name Settings Kaise Kare, सैमसंग के फ़ोन में एक्सेस पॉइंट नेम की सेटिंग कैसे करें। ये हमको सेटिंग तब करनी होती है जब हमारे फ़ोन में नेट काम नहीं करता या नेट सही से चलता नहीं है, तब हमको ये सेटिंग करनी होती है। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है और आपको ऐसा पेज मिल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आना है, आपको मिलेगा कनेक्शंस। तो कनेक्शंस वाले ऑप्शन पर रहिएगा और आपको ऐसा पेज मिल जाएगा। इसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क। मोबाइल नेटवर्क पे आइए और आपको मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम। देखिए, अगर आपको ये सेटिंग ना मिले तो आप सेटिंग में सर्च भी कर सकते हो, ऊपर सर्च करने का ऑप्शन भी है। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट यहीं से ओपन कर लेता हूँ। कनेक्शन में जाता हूँ, मोबाइल नेटवर्क में ये रहा एक्सेस पॉइंट नेम। इसे Apn Setting भी कहते हैं। यहाँ पे सिम वन सिम टू दोनों के लिए है, देख सकते हो। तो आपको यहाँ पे तीन डॉट पे टच करना है अगर कोई दिक्कत आ रही है तो। रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर देना है और यहाँ पे रीसेट कर देना है। चिंता ना करें, कोई फाइल डिलीट नहीं होएगी। और यहाँ पे आप इसे सिलेक्ट करिए या तीन डॉट पे टच करके रीसेट कर दीजिए, आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी और जो नेट है वो अच्छे से काम करने लग जाएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।